हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel AtoZfineartvisualart में स्वागत है। इस चैनल पे N T A U G C NET paper 1 की तैयारी करवाई जाती है। और फ्रेंड्स, आज हम आप लोग को बताएंगे कि U G C N T A NET J R F के जो PAPER 1 में कंप्यूटर टेक्नोलॉजी यानी कि ICT से जो क्वेश्चंस आते हैं उसके बारे में बात करेंगे। इसमें हम आप लोग को इनपुट और output device के बारे में बात करेंगे कि कौन सा input device है और कौन सा output device है। साथ ही साथ अब हम types of memory के बारे में भी बात करेंगे, कितने टाइप्स के MEMORY होते हैं। और इसके साथ साथ हम bits, bytes, gigabyte, M B, T B, जितने भी बाइट्स हैं, जितने भी किलो बाइट है, इस सब के बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखें। तो जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम इस वीडियो में input device, output device के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, हम सबसे पहले यहाँ पे आप लोग से input device के बारे में बात कर रहे हैं। input device होता क्या है, पहले इसके बारे में जान लेते हैं। एक कंप्यूटर में इनपुट तथा आउटपुट दोनों उपकरण होते हैं, जिन यंत्रों द्वारा डेटा इनपुट किया जाता है, अर्थात जिन यंत्रों से आंकड़े, शब्द या निर्देश MEMORY में डाले जाते हैं, input device कहलाते हैं। आप समझ रहे हैं ना, जो भी डाटा आपके laptop में या जहां भी कंप्यूटर में होता है, उसको जब हम इनपुट करते हैं, जैसे कि जो भी आंकड़े हैं, शब्द हैं या फिर कोई निर्देश यानी कि डायरेक्शन MEMORY डाले जाते हैं, उसे हम input device कहते हैं। दूसरे शब्दों में ये ऐसे यंत्र हैं जिनके द्वारा हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। नोट डाउन कीजिए, कंप्यूटर को निर्देश देते हैं और कंप्यूटर उन पर प्रोग्राम के अनुरूप कार्य करता है, जैसे कि कीबोर्ड, माउस। अब कीबोर्ड माउस का क्या काम है? कीबोर्ड जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, जिस पे लेटर पैड वगैरह होता है उसे कीबोर्ड करते हैं। और माउस तो आप लोग को मालूम ही होगा कि आ, इससे आप कंप्यूटर को चला सकते हैं। तो ये माउस और कीपैड जो हैं input device है, क्योंकि ये बाहर है, ये laptop के अंदर नहीं है, इसे हम टच कर सकते हैं, छू सकते हैं। इसे भी याद रख सकते हैं कि जिस चीज़ को आप टच कर सकते हैं, छू सकते हैं, उसे हम input device कहते हैं। अब कुछ प्रमुख input devices निम्नलिखित है, जैसे कि कीबोर्ड है, माउस है, ट्रैक बॉल है, जॉयस्टिक है, और भी हैं, स्कैनर, माइक्रोफोन। ये सारे चीज़ को हम छू सकते हैं, जैसे कि joystick, track ball, mouse, keyboard. तो ये इजी वे है समझने का और याद रखने का कि जिस चीज़ को हम टच कर सकते हैं, जिस चीज़ को हम छू सकते हैं, जिस चीज़ को हम देख सकते हैं, उसे हम input device कहते हैं। इस ये ये इसका मतलब नहीं है, मतलब ये है जो मैं आप लोग को समझाई हूँ, बट इजी वे में याद रखने के लिए, यानी कि ट्रिक कह सकते हैं आप। माइक्रोफोन, वेबकैम, फिर bar code reader. जब bar code reader के बारे में मैं बोल रही हूँ तो यहाँ पे आप इसका फुल फॉर्म भी याद कीजिएगा। ओ सी आर, ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है optical character reader. M I C R इसका फुल फॉर्म होता है magnetic ink character reader. इसमें क्वेश्चंस इस तरह से बनते हैं कि बहुत बार ऐसा हो जाएगा कि एम आई सी आर का फुल फॉर्म बताएं, ये एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि हो सकता है आपको पूछा जाए एग्जाम में कि एम आई सी आर में से, एम आई सी आर में से फुल फॉर्म वहाँ पे दिया रहेगा, उसमें से एक आपको लेना है, ऑप्शन चूज करना है सही वाला। या फिर तीसरा ये ऐसा हो सकता है कि आपको वहाँ पे magnetic ink character reader के जगह आपको पूछ दिया जाए कि एम स्टैंड करता है, what is M is stand for, ठीक है, एम इज स्टैंड फॉर, तो एम किसके लिए स्टैंड करता है। हो सकता है आपको ऑप्शन में मैग्नेटिक रहेगा एक, एक आप लोग को हो सकता है कि मार्बल दे दे, एक हो सकता है आपको मैनेज दे दे, एक एग्जाम्पल हो सकता है कि माइक्रोफोन दे दे। तो आपको याद रखना है कि एम आई सी आर में एम जो है मैग्नेटिक के लिए स्टैंड करते हैं। उसी तरह से सेम है ग्यारह number O M R, O M R को भी आप लोग को फुल फॉर्म याद रखना है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। नेक्स्ट है बारह number Kim ball tag reader. ये सारे ही जो मैं कह रही हूँ ये सारे ही input devices हैं। थर्टीन है speech recognition system, fourteen light pen, fifteen touch screen. तो हमने input device देखे और input device कितने input device, पंद्रह input device के एग्जाम्पल दी हूँ, तो याद रखिएगा, इन सबको याद कर लीजिए, एक क्वेश्चन पक्का चांसेस हैं आने के। नेक्स्ट है आप लोग का output device. Input device देख लिए, अब हम output device देखेंगे और समझेंगे कि output device किसे कहते हैं। तो ये ऐसे उपकरण हैं जो प्रोसेस के उपरांत रिजल्ट देते या प्रदर्शित करते हैं। जब भी आप प्रोसेस करते हैं, जो भी आपके उपकरण है, तो वहाँ पे आपको रिजल्ट मिल जाता है या फिर आपको उसकी एक्टिविटी दिखाई देती है, उसे ही हम output device कहते हैं। इसके द्वारा कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस जानकारी को देखते या ग्रहण करते हैं। अब हम सिंपल सी आपको ये नहीं पूछेगा कि output device किसे कहते हैं, ये आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा कि input device किसे कहते हैं, बट ये जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। आप जानेंगे कि इनपुट आउटपुट क्या होता है तभी तो आप फ़र्क कर पाएंगे और सही चून, चूज कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ एग्जाम्पल है output device के भी, जैसे कि मॉनिटर है, प्रिंटर है, स्पीकर है, प्लॉटर है और स्क्रीन इमेज प्रोजेक्टर है। ये पांचों ही जो है output device है, तो इसे अच्छे से याद कर लीजिए। नेक्स्ट हम अब बात करेंगे इनपुट output device के बारे में बात कर लिए, अब हम बात करेंगे बाइनरी MEMORY के बारे में। बाइनरी MEMORY के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। उससे उस फ्रेंड्स फ्रेंड्स उससे पहले मैं आप लोग से आग्रह करूंगी कि आप प्लीज़ मेरे channel A to Z fine art और विजुअल आर्ट को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें और video पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो हम बात कर रहे थे बाइनरी MEMORY के बारे में। तो देखिए सबसे पहले हम समझ लेंगे कि बाइनरी MEMORY होता क्या है। कंप्यूटर में डेटा को संग्रहित करने के यंत्र को MEMORY कहते हैं, ठीक है। किसे कहते हैं? कंप्यूटर में जो डाटा आप लोग संग्रह करके रखते हैं उसे हम MEMORY कहते हैं। MEMORY में डेटा बाइनरी रूप जीरो तथा वन में संग्रहित होता है, इसे याद रखिएगा। MEMORY में जो डाटा यानी कि बाइनरी रूप में जो संग्रहित होता है वो जीरो तथा वन में संग्रहित होता है। ये इकाई, ये जो वर्ड बोल रही हूँ इसे याद रखिएगा, जीरो तथा वन में संग्रहित होता है। अब क्या-क्या बाइनरी MEMORY है, तो जैसे कि बीट है, निब्बल है, बाइट है, उसी तरह से किलो बाइट हो जाता है, मेगा बाइट हो जाता है, जीबी जिसे आप लोग जानते ही हैं, मोबाइल में हमेशा मिलता है, हमें एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी इस तरह से, ठीक है, टेरा बाइट हो गया, ये सबको हम याद रखेंगे। तो सबसे पहले हम बीट के बारे में जान लेते हैं। यह कंप्यूटर MEMORY की सबसे छोटी इकाई है, ठीक है। बीट जो है कंप्यूटर MEMORY की सबसे छोटी इकाई है। एक बीट का केवल एक ही मान होता है, वो क्या है, जीरो या वन। एक बीट का केवल एक ही मान होता है, जीरो या वन। अब हम बीट के बाद आपका आता है निब्बल। निब्बल कितने का समूह है, तो यह चार बीट का समूह है। निब्बल चार बीट का समूह है। बहुत बार क्रोनोलॉजी पूछा गया है कि bit, byte, terabyte, bytes, nibble, इसको आप क्रोनोलॉजी में सजाएं, ठीक है। बट ऐसा क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि अभी तक पूछा गया है कि निब्बल में कितने बीट होते हैं। तो हो सकता है कि यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि निब्बल में कितने बीट होते हैं। तो याद रखिएगा निब्बल जो कि है चार बीट का समूह है। आपका आंसर हो जाएगा फोर बीट, यानी कि nibble is equal to four bit. फिर है आपका बाइट। बाइट जो है यह आठ बीट का समूह होता है, यानी कि निब्बल के दुगना। निब्बल अगर चार बीट का है तो आपका बाइट आठ बीट का समूह है। डेटा को बाइट में मापा जाता है। किसी भी अक्षर, चिन्ह या स्पेस के लिए कम से कम एक बाइट स्थान की आवश्यकता होती है। यानी कि कोई भी आप जब शब्द लिख रहे हैं या चिन्ह दे रहे हैं या स्पेस दे रहे हैं तो इसके लिए कम से कम एक बाइट स्थान की आवश्यकता होती है। और एक बाइट का समूह कितना है, आठ बीट। आठ बीट का आठ बीट का समूह जो है बाइट कहलाता है। और डेटा को बाइट में मापा जाता है। जो भी आप डेटा है उसको कैसे मापा जाता है, तो बाइट में मापा जाता है। शब्द या बीट्स का समूह है। शब्द जो है बीट्स का समूह है, जो अभी ऊपर हम देख रहे थे, जो जीरो या वन, जो कि सबसे छोटी इकाई होती है कंप्यूटर MEMORY की। Computer जिसे एक इकाई की तरह व्यवहार करता है। शब्द की लंबाई विभिन्न मशीनों के अनुसार बदलता रहता है। तो शब्द ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब हम आपको इसकी क्रोनोलॉजी दिखाना चाहेंगे। ये क्रोनोलॉजी है MEMORY मेजरमेंट, यानी कि MEMORY का माप कैसे करेंगे। तो four bits equal to one nibble, अभी हम बताए ही थे कि एक निब्बल जो है चार बिट्स का समूह होता है और एक बाइट जो है आठ बिट्स का समूह होता है। दस सौ और, और फिर अगर हम दस सौ चौबीस bytes equal to one kilo byte, जिसे शॉर्ट फॉर्म में के बी कहते हैं, दस सौ चौबीस kilo bytes equal to one mega bytes, जिसे कि हम शॉर्ट फॉर्म में एम बी कहते हैं, और दस सौ बीस mega bytes equal to one giga byte, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में जी बी कहते हैं, और दस सौ बीस giga bytes equal to one terabyte, जिसे हम इंग्लिश में टेराबाइट कहते हैं।
टेराबाइट को शॉर्ट फॉर्म में टीबी कहते हैं। और भी इसका एक्सटेंशन है, टीबी के बाद आपका पीबी आता है, यानी कि आ, आ, कुछ पैराबाइट या समथिंग इसका फुल फॉर्म है, अभी मुझे याद नहीं है। तो टीबी के बाद पीबी होता है। टीबी जो है आपका पता ही होगा कि 500 का, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि हार्ड डिस्क टेराबाइट या फिर थाउजेंड का है टेराबाइट, तो उसी तरह से पीबी होता है। बट पीबी पूछा नहीं जाता है, पूछा आपको यही छः जाएगा घुमा फिरा के। हो सकता है कि आपको इस तरह से दे दे कि इसको क्रोनोलॉजी सजाए, अगर क्रोनोलॉजी सजाने देगा तो यहाँ पे जो आपको निब्बल्स दिख रहा है ये निब्बल नहीं पूछा जाएगा, यहाँ पे आपको बीट हो जाएगा। जैसे बीट हो गया, बीट के बाद आएगा बाइट्स, बाइट्स के बाद किलो बाइट्स, किलो बाइट्स के बाद मेगाबाइट, मेगाबाइट के बाद गीगाबाइट और गीगा गीगा टेराबाइट के बाद पैराबाइट। तो इसे आप याद रखिएगा, इतना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। और दूसरा क्वेश्चन आपको ये याद रखना है कि एक किलो बाइट कितने के बराबर होता है। तो अगर एक किलो बाइट पूछे, एक किलो बाइट is equal to तो दस सौ चौबीस बाइट होगा, बट वहीं पे दस सौ चौबीस किलो बाइट पूछे तो वन किलो बाइट होगा। इसे घुमा के पूछा जाता है और कभी-कभी हम गलती कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, जब आपको वन के बी पूछा जाए, वन के बी is equal to, तो आपको ये लिखा, ये लिखना है दस सौ चौबीस, क्योंकि वन के बी is equal to क्या है दस सौ चौबीस। बट अगर आपको पूछा जाए कि दस सौ चौबीस के बी is equal to, तब आपको लिखना है वन मेगाबाइट। आ, ये, ये जो मैं आपको लोग को बता रही हूँ, ये हमारे channel go through fine art, go through fine art channel पे अगर आप जाएंगे, सभी को मालूम है ये चैनल फाइन आर्ट के लिए है। इस पे मैं इसका शॉर्ट ट्रिक्स और कैसे याद रखना है अच्छे से बताई हूँ, तो वहाँ जाके आप इसका ट्रिक्स देख सकते हैं ताकि आपको हमेशा हमेशा के लिए ये याद हो जाएगा। उसी तरह से one gigabyte is equal to अगर पूछे तो वन गीगाबाइट is equal to होगा दस सौ चौबीस मेगाबाइट, बट अगर दस सौ चौबीस गीगाबाइट पूछे तो इजकल टू हो जाएगा वन टेराबाइट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये याद रखना है कि एक निब्बल जो है चार बीट्स का समूह होता है और एक बाइट जो है वो आठ बीट का समूह होता है। तो इसे अगर हम क्रोनोलॉजी में कर दें तो सबसे पहले आ जाएगा आपका बीट्स, बीट्स के बाद आ जाएगा बाइट्स, बाइट्स के बाद आएगा के बी, के बी के बाद आएगा एम बी, एम बी के बाद आएगा जी बी और जी बी के बाद आ जाएगा, सॉरी जी बी के बाद आ जाएगा टी बी। तो छः चीज़ों का समूह हो रहा है, इसे अच्छे से याद रखिएगा। हो सकता है कि अगर आपको यहाँ से बीट्स और बाइट्स हटा दे और सिर्फ किलो बाइट, मेगा बाइट, गीगा बाइट और टेराबाइट को ही सजाने के लिए फुल फॉर्म में दिया जा सकता है, तो इसे अच्छे से याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आप लोग को ये, अ, जो मैं वीडियो बनाई हूँ बहुत पसंद आई होंगी, और साथ ही साथ पसंद हो या ना हो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको मानना पड़ेगा। इससे एक क्वेश्चंस पक्का आएंगे। साथ ही साथ जो मैं फुल फॉर्म यहाँ पे बताई हूँ और फुल फॉर्म के मैं मेरे चैनल पे इसी AtoZfineartvisualart channel पे ऑलरेडी है, उसे आप लोग ज़रूर देख लें। उस पर मैं ICT को लेके दो तीन एपिसोड्स बनाई हूँ, उसे आप मस्ट वॉच करें। उसमें हम सारे ही फुल फॉर्म बताए हैं कि ICT के जितने भी फुल फॉर्म होते हैं, जैसे कि यहाँ पे तो जैसे कि एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है, सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, बी यू एस बस का फुल फॉर्म क्या होता है, इस तरह से काफ़ी ढेर सारे, सी डी रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, डी वी डी का फुल फॉर्म क्या होता है, सब बताएं, उसे आप लोग ज़रूर देखें। और साथ ही साथ बहुत बार ऐसा भी पूछा जाता है कि control plus X equal to क्या होगा, या फिर कंट्रोल प्लस जेड करेंगे तो क्या होगा, कंट्रोल प्लस सी करेंगे तो क्या होगा, तो इस पे भी वीडियो बनाई हूँ, उसे भी आप लोग ज़रूर देख लें। और साथ ही साथ मेरे AtoZfineart पे बहुत सारे वीडियो हैं, कम से कम मुझे लगता है कि तेरह से चौदह वीडियो होंगे paper one NTA UGC NET paper 1 के लिए, तो उसे आप ज़रूर देखें। मैं वहाँ पे टीचिंग एप्टीट्यूड से भी एक वीडियो बनाई हूँ, या फिर दो video, I don't remember right now, और आई रिसर्च एप्टीट्यूड से भी वीडियो डाली हूँ, तो प्लीज़ देखें और बताएं कि वीडियो कैसा लगा है लाइक करके। और साथ ही साथ जो चैनल पे बिल्कुल नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह की नोटिफिकेशंस आपको आपके फ़ोन पे हमेशा मिलते रहें। और साथ ही साथ शेयर करना ना भूलें, hashtag we share we grow. And bye bye, take care, see you soon, have a nice day and best wishes for your NTA UGC NET और JRF exam. Take care.